देखिए देखिए देखिए।
तो देखिए सुबह सुबह का मौसम है, बहुत ही अच्छा सुहावना मौसम है और ये बिल्कुल जब सूरज उगता है ना उस टाइम का है। तो आप सभी को गुड मॉर्निंग, आप सबकी सुबह जो है ना बहुत ही अच्छी अच्छी जाए और दिन भी आप लोगों का बहुत ही अच्छा जाए, खुशियों भरा। तो ये देखिए हम लोग आ गए हैं यहाँ पर। अमावस्या थी ना तो जोत लगाने के लिए हम लोग आए हुए हैं। तो ये देखिए अभी आप लोगों को कुछ दिखाने वाली हूँ, वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। ये देखिए ये बिल्ली है और यहाँ पर ना खूब एंजॉय ये कर रही है। और अभी इसी के साथ में ये देखिए यहाँ पर ना कुत्ता भी है। कहते हैं ना कुत्ते और बिल्ली की दुश्मनी होती है, लेकिन ये देखिए धाम पर कितना ज़्यादा सत की जगह होती है। ये देखिए बिल्ली और कुत्ता साथ में है, लेकिन कोई मतलब कुत्ता जो है ना बिल्ली को कुछ भी नहीं बोल रहा है। तो इस तरह से कितना अच्छा लग रहा है ना। और बोलते हैं ना कि बिल्ली और कुत्ते की दुश्मनी होती है, लेकिन यहाँ आप देख लीजिए सभी इकट्ठे बैठे हुए हैं और कितना ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं। अंदर से जो पूजा वगैरह होती है, दूध वगैरह आता है ना, वो आ रहा है, तो उसमें कुत्ते जो है वो भी सा ले रहे हैं और बिल्ली भी अपनी, दोनों ने अलग अलग जगह जो है बांट रखी है। और ये देखिए यहाँ पर कपड़े सुखा रही हूँ मैं। मौसम अच्छा था और कपड़े डेली के डेली मैं धुल देती हूँ। एक बार ही होता है कि मैं नहीं धुल पाती हूँ, बाकी मैं रोज़ की रोज़ ही धुल देती हूँ। और अगर हमारी गली में कुत्ते को बिल्ली दिख जाए ना तो वो हाल कर देंगे कि कुछ नहीं पता। और ये देखिए वीडियो को मैंने यहाँ पर फास्ट फॉरवर्ड कर रखा है।
Hello everyone, welcome back to my channel Nisha life family. कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। और ये देखिए आज आए हैं हम लोग खेत में। ये देखिए गेहूं कितने अच्छे हुए हैं ना, काफ़ी ज़्यादा अच्छे गेहूं हुए हैं। और उधर में बच्चे भी हैं, दिखाऊं को। हाँ, ये देखिए सामने से, तो इसलिए। और ये देखिए शेरू बैठा हुआ है यहाँ पर। ये हमारे खेत का कुत्ता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है ये। आज देखो हमने इसको प्रसाद भी डाला था, लेकिन इसने नहीं खाया। ये इसका पेट जो है ना अच्छा हुआ है, है ना?
हाँ भी बोल रहा है।
आजा। और वे ये देखिए दूसरे वाला वहां पर बैठा हुआ है, अभी ये जा चुका है। और इसके ऊपर ना वे वाली मक्खियां होती है ना, वो इसको परेशान कर रही थी, इसलिए इसलिए इसको परेशान कर रही थी ना, इसलिए उठ के वहाँ गेहूं है ना वहाँ पर जाकर बैठा है, क्योंकि वहाँ पर इसको अच्छा फील भी होता है। और
आलिया पापा सुनाऊंगा अपने।
तो चलिए आपको सब बैक कैमरे से दिखाती हूँ पूरे खेत का कि गेहूं कितने अच्छे हुए हैं, तो अभी दिखाती हूँ।
और अभी पीछे गया तो उसमें मैंने वॉइस चेंज कर दिया है मतलब वॉइस चेंज नहीं किया है, फास्ट फॉरवर्ड उसको किया है। और अब ये वॉइस ओवर मैं कर रही हूँ और यहाँ पर देखिए बच्चे ना खेल रहे हैं। और ये पायल की ना आँखें नहीं खुल रही है, इसकी भी नहीं खुल रही थी क्योंकि सामने था ना बिल्कुल सूरज और मेरी भी धूप में बहुत ज़्यादा आँखें नहीं खुलती हैं क्योंकि सामने से अगर आए धूप आए ना तो सीधा आँखों पर लगती है इसलिए। और ये देखिए पेड़ हमारे कितने बड़े हो चुके हैं अभी, आपको दिखाऊँगी आगे। ये वीडियो को मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर रखा है क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाता अगर थोड़ा करके दिखाती और इतने बड़े वीडियो पर आप सपोर्ट नहीं करते हो तो छोटा सा ही वीडियो है, पूरा पूरा सपोर्ट करिएगा। और गेहूँ की फ़सल अब तक तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, पिछली बार तो सब कुछ जो है ना ख़राब हो चुका है, आप लोगों को भी पता ही है क्योंकि पिछली बार की सारी फ़सल ख़राब हो चुकी थी।
मैं तो उड़ जाऊँ तो पापा तो रहा अगले खेत में। चलना कोई से न हाँ? आ जाओ चलना के वंश वो कमल। आ जाओ। आओ चलो दिख दिखा के लाते हैं। आ जाओ पीछे पीछे जल्दी। तो बैक कैमरे से दिखाऊँगी आपको। तो देखिए हमारे गेहूँ जो है वो कितने बड़े बड़े हो चुके हैं। और देखिए पेड़ अमरूद के पेड़ दिखाती हूँ अपने। ये देखिए अभी सर्दी का मौसम है ना तो इनका कलर जो है ना वो चेंज हो चुका है।
ठंड की वजह से।
ठंड की वजह से। <laughs> ये देखिए बड़े तो ये काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं, लेकिन अभी ठंड का मौसम है ना तो इनका कलर जो है वो ग्रीन से कैसा हो गया कमल? कमल का कैसा हो गया कलर तो बता दे। ये वाला ठंड से बचा हुआ है अभी, इसको ठंड नहीं लगती है। ये वाला भी अच्छा है।
तो ये देख लीजिए गेहूँ की फसल है इतनी बड़ी हो चुकी है अभी। और कुछ गेहूँ जो है ना वो पीलापन आ चुका है इनमें, पता नहीं किस वजह से, शायद पानी वगैरह एक जगह पर इकट्ठा ज़्यादा रह जाता है ना, तो इस वजह से अभी इनमें खार पानी भी लगा दिया है जिसको लगाना है। और ये हम अपने ही खेत का दिखा रहे हैं, तो ये देख लीजिए आप। और ये देखिए कहीं कहीं पे पीलापन है, सब जगह नहीं है, तो बहुत ही अच्छा लगता है ना, हरियाली हरियाली है अब तो सब जगह पर। और ये देखिए यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ, ये है सरसों, जो छोटे वाले हमारे यहाँ तो पता नहीं डाकल बोलते हैं इसको, आपके यहाँ पता नहीं क्या बोलते हैं। छोटी छोटी जो सरसों होती है उसको पालक में मिलाकर बनाया जाता है ना तो उससे सब्ज़ी जो है काफ़ी टेस्टी लगती है और ये खाने में भी उसका टेस्ट जो है ना वो दुगना हो जाता है। तो अब चल रहे हैं घर। तो ये देख लिए जी, ये हरियाली है चारों तरफ़ और ये देखिए हमने थोड़ा सा ना ईख जो गन्ने होते हैं ना थोड़े से यहाँ पर बो दिए थे तो ये देखिए अब कितने ज़्यादा बड़े हो चुके हैं। एक दो ही बोया था तो ये देख लीजिए आप। और छोटे छोटे हैं, अभी ज़्यादा बड़े नहीं हैं। ये देखिए एक इन्होंने शायद पहले कोई लेकर गया है खाकर तो काफ़ी ज़्यादा नरम था। पिछली बार आए थे तो हमने लोगों ने ना खाए थे यहाँ पर। और ये देखिए यहाँ पर ऊपर से अब पत्ते इतने ज़्यादा यहाँ पर झड़ चुके हैं। और यहाँ पर खाली ज़मीन थी और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है ना खेत में आकर। सरसों सरसों का खेत भी दिखाऊँगी आप लोगों को, वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। और ये देखिए साथ में छोटे छोटे नीम के जो है ना पेड़ यहाँ पर निकल आए हैं, क्योंकि सहतूत का था ना वो तो काफ़ी ज़्यादा पुराना हो चुका है तो अब उसके पत्ते वगैरह ना जल्दी से ज़्यादा झड़ ही जाते हैं।
और ये देखिए चारपाई बिछाई हुई है। इसने ना इसके ऊपर कर दिया ना दीमक लाग जाएगी इसमें।
और सूखा सूखा भी ये नीचे से आप देख सकते हैं हो चुका है।
बस।
तो अब इसके साथ में और ज़्यादा हो जाएँगे ना तो अच्छा भी लगता है, क्योंकि अगर हम पेड़ लगाएँगे ही नहीं तो बड़े कहाँ से होंगे तो इसलिए एक दो पेड़ हम लोगों ने यहाँ पर लगा दिया है।
तो ये देखिए आलू बोए हुए हैं। चलो।
बाकी पीछे भी मैंने आप लोगों को दिखा दिया है, फल के भी हमने काफ़ी ज़्यादा पेड़ जो है वो लगा दिए हैं।
ना मैं दूर हूँ।
अमरूद के थे, जामुन का था और भी कई सारे।
हम्म।
तो ये देखिए अब चल रहे हैं घर की तरफ़, क्योंकि घर भी जाना ज़रूरी है, काफ़ी टाइम हो चुका है यहाँ पर और अभी जाके भैंसों को भी नहलाना है।
देखो मेरी किस्मत कैसी है। ये लोग क्या बोलते हैं?
तो चलिए थोड़ी देर में फिर मिलते हैं आप लोगों से और वीडियो को पूरा पूरा एंजॉय कीजिएगा, साथ और सपोर्ट ऐसे ही अपना हम लोगों पर प्यार बनाए रखिएगा।
ये ये लोग बोलते हैं कि मेरे पर खार और उसका सल्फ़र का असर नहीं होने वाला है। दर देंगे। क्या? और इसके पापा क्या बोल रहे हैं कि इसकी माँ की तो माया ही निराली है।
क्या हो गया? और ये देख लीजिए सरसों का खेत काफ़ी ज़्यादा पीला पीला लग रहा है ना, बहुत ही अच्छा लगता है देखकर। और ये देखिए बच्चे ना खेत में आए हैं तो मिट्टी के साथ खेल रहे हैं। अभी कार इन्होंने बनाई है और ये छोटा सा गुड्डा बना दिया है, इसका मुँह साइड कार में बिठा दिया है। और ये देखिए खेत से आने के बाद ना हम लोग यहीं पर आए थे। मैंने आप लोगों को बताया भी था ना शायद एक वीडियो में कि मेरे देवर के घर पे लड़का हुआ है, तो वहीं पर प्रोग्राम था खाने पीने का और आ, मतलब ये इन्होंने कर रखा था। तो यहाँ सभी डांस कर रहे थे, मैंने भी डांस किया था, लेकिन जब मैं डांस करने लगी ना मेरे फ़ोन की बैटरी का मैंने ध्यान ही नहीं दिया और वो लो थी और स्विच ऑफ़ हो गया, तो इसलिए।
तो यहाँ पर मैंने भी डांस किया था और डांस करने के बाद हम लोग यहाँ पर काफ़ी देर रुके और यहीं पर हमारा जो ना पुराना घर हुआ करता था, अब भी है, दिया नहीं है हमने किसी को और अब भी हम बाहर में रहने लग गए हैं, आगे में जाके और साइड में ही हम लोगों का घर है। तो वहाँ पर अभी किसी को हमने छोड़ रखा है ताकि देखभाल रही, होती रहे, कीड़े वगैरह या फिर साफ़ सफ़ाई होती रहती है ना घर में तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है देखकर और जाते हैं तो घर खुला का खुला ही मिलता है तो ये देख लीजिए। और ये देखिए दूध फट गया था तो मैं इससे पनीर बनाने की कोशिश करते, कर रही थी, मेरे पास नींबू नहीं था तो ज़्यादा अच्छा तो नहीं बना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।